जूद रहे हैं और पार्लमेंटरी बोर्ड का जो मुख्य विश्य आज था संसधिय बोर्ड का वो विश्य था कि उपराश्ट्रपती पद के लिए भारती जिनता पार्टी और NDA का कैंडिडेट का चैन प्रक्रिया तो इस चैन प्रक्रिया के लिए हम सब लोग बैठे थे आदर ने प्रधानमंदर जी के उपस्तिती में सभी बातों की चर्चा हुई कई नाम हमारे पास आये जिन पर चर्चा हुई बड़ी व्रिहत चर्चा हुई सभी दृष्टी से चर्चा में समाज के दृष्टी से और भारतिय जनता पार्टी की संसदिय बोर्ड इस निशकर्ष पर पहुंची है कि उपराष्ट्रपती पद के लिए भारतिय जनता पार्टी और NDA के प्रत्याशी के रूप में हमारे किसान पुत्र श्री जगदीप धनकर जी को हम उपराष्ट्रपती पद के लिए अपन प्रत्याशी के रूप में घोशित करते हैं हम सब लोग जानते हैं कि जगदीब धनकरजी श्री जगदीब धनकरजी ये वेस्ट पेंगौल के अभी गवर्नर हैं और लगबग तीन साल तीन दशक तक सार्जनिक जीवन में इन्होंने काम किया है दनकरजी एक साधारन परिवार से किसानपुत्र एग्रेजन परिवार से किसान की भूमी से आते हुए अपने जीवन में सामाजिक और आर्थिक बाधाओं को पार करते हुए उन्होंने अपने जीवन में उच लक्ष को प्राप्त करने में और सामाजिक जीवन के रूप में देश की सेवा करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है जैसा मैंने बताया कि वो एक किसान परिवार को बिलॉंग करते हैं और उनका लालन पालन जुनजुनु के एक डिस्टिक के गाओं में वहा हुआ और गाओं के स्कूल से पढ़ाई करते हुए उन्होंने सैनिक स्कूल चित और घर से अपनी शिक्षा ली बाद में वो राइस्थान इन्वेस्टी में फिजिक्स की उन्होंने पढ़ाई की और साथ में L.L.B. किया वो फर्स्ट जेनरेशन के प्रोफेशनल हैं यानि वकालत के रूप में वो फर्स्ट जेनरेशन में वकील बने और बहुत ही कम समय में उन्होंने अपने आपको राजस्थान हाई कोर्ट में एक सक्षम वकील एक प्रसिद वकील के रूप में स्थापित किया और साथी साथ सुप्रीम कोर्ट में भी उन्होंने अपना नाम एक वकील के रूप में स्थापित किया So he's a first-generation lawyer, a first-generation professional. And before coming to Sarjanik, he was a representative of the Supreme Court in the Supreme Court when he was in the first time in 1989 in Junjunu. चुनाव लड़ा और वहां से वो विजय हासिल की और बाद में वो 1990 से लेकर के 1993 तक वो पार्लिमेंटरी अफेर्स, Minister of State for Parliamentary Affairs के मंत्री रहे और बाद में वो राजिस्थान के किशंगर कंस्टिवेंसी अजमेर डिस्टिक्ट से विधान सभा के भी सदसे रहे और उनका एक लं जुलाई महीने 2019 में उन्होंने राजिपाल का पद वेस्ट बेंगॉल में पश्चिम बंगाल के राजिपाल के पद को संभाला as governor of West Bengal और हम जानते हैं कि उनकी छवी पीपल्स गवर्नर लोगों के गवर्नर लोगों के दिल पर राज करने वाले ऐसे सक्षियत के रूप में राज्यपाल के रूप में स्थापित हुए हैं और उन्होंने जिस तरीके से सार्जनिक जेवन में सेवा की है और लंबे समय तक सेवा की है इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए भारतिय जनता पार्टी और एंडिये ने ये तै किया कि किसान पुत्र साधारन परिवार से बढ़ते हुए फिर्स जनरेशन के प्रोफेशनल फुली एक्विप्ट एजन एड्मिनिस्ट्रेट विट एड्मिनिस्ट्रेटिव केपैसिटी और जिनका सारजनिक जीवन में एक बहुत ही अच्छा योगदान रहा है ऐसे प्रत्याशी को भारतिय जनता पार्टी और एंडिये अपना उप प्रोफेशन वाओं के दिश्टी से तियारी होगी मुझे यही आप सब को बताना था श्री जगदीब धनकड हमारे एंडिये के प्रत्याशी है बहुत बहुत धन्यवाद आप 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 किव आप